तो बच्चों, आज हम देख रहे हैं हमारी ग्यारहवीं कक्षा का ग्यारहवा अध्याय, जिसका भाग छह हम देख रहे हैं, लंबी दूरी का जल परिवहन। जब हमने भाग एक पढ़ा था तो हमने बात करी थी, यदि कम दूरी पर हमें किसी भी मॉलिक्यूल का ट्रांसपोर्ट कराना हो तो हमने विसरण विधि यूज ली थी, है ना। लेकिन लंबी दूरी तक जाना है तो हमने कुछ और संवहनी पुल याद आ रहा है, संवहनी तंत्र याद आ रहा है, वो ही हम इस पार्ट में पढ़ने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। लंबी दूरी का जल परिवहन। प्रारंभिक अवस्था में आपने एक प्रयोग किया होगा। इस प्रयोग के दौरान आपने रंगीन पानी में सफेद फूल सहित टहनी को भी डाला होगा और उसके रंग के परिवर्तन को भी देखा होगा। टहनी के कटे छोर को कुछ घंटे तक घोल में रहने के बाद आपने निश्चित ही उस क्षेत्र को ध्यान से देखा होगा जिसमें रंगीन पानी का परिवहन होता है। यह प्रयोग आसानी से दर्शाता है कि पानी में परिवहन का रास्ता संवहनी बंडल मुख्यतः जाइलम है। क्या बोला ये, क्या पढ़ा मैंने अभी? देखो, यदि अपन ये क्या कह रहा है कि एक हमने प्रयोग किया, एक एक्सपेरिमेंट किया। एक्सपेरिमेंट क्या किया कि हमने एक कलर्ड प्लांट लिया, ठीक है, ये हमने एक, एक घोल लिया जो कि रंगीन है, यानी कलरफुल है, रंगीन है, और इसमें मैंने एक व्हाइट फ्लावर डाल दिया और टहनी डाल दी, ठीक है, व्हाइट फ्लावर और टहनी डाल दी। अब क्या होगा, तुम जब इसको ऑब्जर्व करोगे, तुम जब देखोगे तो तुम्हें लगेगा कि ये जो रंगीन पानी है, ये जो रंगीन पानी है उसका प्रवाह देखोगे, इस रंगीन पानी का इसमें प्रवाह देखोगे तो ये प्रवाह क्या दिखाता है कि जल, जल का जो प्रवाह है बेटा वो किसके द्वारा होता है, जाइलम के द्वारा, ठीक है। एबीसीडी याद है क्या? यू वी डब्ल्यू एक्स, याद करने का तरीका बता रही हूं, ठीक है। और फ्लोएम वैसे स्टार्ट ऐसे होता है, है ना, फ्लोएम को हिंदी में ऐसे लिखते हैं और हिंदी और इंग्लिश में ऐसे लिखते हैं और हिंदी में ऐसे लिखते हैं फ्लोएम, ठीक है। अब याद करने का तरीका है कि किससे हमें फूड, फूड का जो ट्रांसपोर्ट है वो कौन करता है और वाटर का ट्रांसपोर्ट कौन करता है, तो याद करने का तरीका बता रही हूँ। ये डब्ल्यू है, डब्ल्यू बोले तो वाटर, वाटर बोले तो पानी, पानी का ट्रांसपोर्ट किससे होगा, एक्स से। डब्ल्यू के बाद क्या आता है, एक्स, एक्स यानी कि जाइलम, ठीक है, तो याद रखना W के बाद X आता है, यानी कि वाटर का जो ट्रांसपोर्ट करेगा वो कौन करेगा? X। X बोले तो जाइलम करेगा। वाटर का ट्रांसपोर्ट कौन करेगा? जाइलम करेगा। लेकिन यदि फ्लोएम फूड की बात करें, देखो फ, फ यानी फूड यानी भोजन, भोजन के बारे में बात करें तो phloem, phloem food, phloem food, F F आ रहा है, तो वहां पर आपको याद हो जाएगा कि फूड का यदि आपको करना है ट्रांसपोर्ट तो फ्लोएम हेल्प करेगा, और वाटर का ट्रांसपोर्ट कराना है तो जाइलम हेल्प करेगा। Is that clear? Screenshot ले सकते हो आप। अब देखो तो पानी का परिवहन किसमें देखा हमने? जाइलम के द्वारा देखा। आ जाओ, लंबी दूरी तक पदार्थों का परिवहन केवल विसरण द्वारा नहीं हो सकता, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। विसरण क्या है? बहुत ही शॉर्ट जो हमारा ड्यूरेशन होगा, बहुत ही कम दूरी पर ही हम उस मॉलिक्यूल को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन लंबी दूरी पे हमने किसी मॉलिक्यूल का ट्रांसपोर्ट कराना है तो हमें संवहनी तंत्र का हेल्प लेना, लेना पड़ेगा, यानी कि जाइलम फ्लोएम का हेल्प लेना पड़ेगा। विसरण एक धीमी प्रक्रिया है। अब बताओ, इतना बड़ा प्लांट है, बहुत बड़ा, जैसे बरगद का प्लांट है, अब बरगद में तुम्हें वाटर भी भेजना है, तुम्हें फूड भी भेजना है, तो क्या तुम विसरण करवाओगे? क्या करवाओगे क्या? नहीं ना। क्यों? क्योंकि विसरण तो बहुत स्लो होता है, बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है। यदि तुम्हें 50 माइक्रोमीटर की दूरी तय करनी है तो वो 2.5 सेकंड का समय लगाता है। तो एक मीटर की दूरी तय करनी होगी तो कितना समय लगाएगा सोचो, है ना? तो बहुत टाइम लगेगा। तो इसलिए हम कभी भी विसरण के द्वारा लंबी दूरी पर ट्रांसपोर्ट नहीं करा सकते प्लांट्स के केस में। तो ये छोटी दूरी तक अणु को पहचानने में कारगर है। उदाहरण के लिए ये भी जो मैंने बात करी, 50 माइक्रोमीटर आर पार अणुओं को गति कराने के लिए 2.5 सेकंड का समय लेता है। कौन? डिफ्यूजन। इस दर पर यदि हम गणना करें तो एक मीटर के अंदर हमें पहुंचाना हो कोई मॉलिक्यूल तो वो कितना समय लेगा? बहुत ज्यादा समय लेगा, इसलिए हमने लंबी दूरी पे विसरण नहीं कराना होता है। नेक्स्ट, बड़े एवं जटिल जीवों में बधुआ पदार्थों का परिवहन लंबी दूरी तक होता है, है ना। डिफरेंट डिफरेंट जो मॉलिक्यूल चाहिए होते हैं प्लांट की ग्रोथ के लिए, कभी-कभी उत्पादन या अवशोषण या संग्रहण, यानी कि डिपोजिशन हो गया, ऑब्जर्प्शन, एब्जॉर्प्शन हो गया, या किसी चीज का सिंथेसिस हो गया, तो के स्थान पर एक दूसरे से काफी दूर होते हैं। सही बात है, हाँ या ना? अतः विसरण एवं सक्रिय परिवहन काफी नहीं है, यानी कि ना तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट काम आएगा ना पैसिव ट्रांसपोर्ट काम आएगा। तो यहाँ पर हमारे ये ट्रांसपोर्ट काम नहीं आ रहे, हमारा काम कौन आएगा? संवहनी तंत्र काम आएगा। इसलिए विशिष्ट व्यापक दूरी का परिवहन तंत्र आवश्यक हो जाता है, नेचुरल सी बात है, ताकि आवश्यक पदार्थ निश्चित रूप से तीव्र गति में पहुंच सके। बहुत भैया पानी चाहिए उस वाली जड़ को, बरगद की उस वाली जड़ को पानी चाहिए, तो वो क्या करेगा? वो सोचेगा कि कब विसरण होगा या कब एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा और कब पानी पहुंचे। ना बाबा ना, जाइलम फ्लोएम एक्टिव होंगे और वहाँ पर पानी और खाना पहुंचाएँगे। आई बात समझ में? तो जल, खनिज, भोजन सामूहिक प्रणाली द्वारा परिवहन करते हैं। सामूहिक या थोक प्रवाह। थोक प्रवाह का यानी कि अपन कहते हैं ना, थोक में सामान लिया है। मम्मी नहीं बोलती जैसे कभी पापा बहुत सारी सब्ज़ियाँ ले आते हैं, अजी आप तो थोक में सामान लिया है आज, हैं अजी आप। और जब मम्मी शॉपिंग करके आती है अपने कपड़ों की तो पापा बोलते हैं तुमने क्या आज थोक में ही सारी शॉपिंग करनी थी, सारे सूट एक महीने के एक बार में ही खरीदने थे। तो थोक का मतलब होता है सामूहिक रूप से जब आप कोई चीज करते हो तो वो थोक प्रवाह हो गया। फाइन। तो पदार्थों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन दो बिंदुओं के बीच के दाब के भिन्नता के परिणाम स्वरूप होता है। इधर प्रेशर क्या है और इधर प्रेशर क्या है, इस बीच की दूरी को तय करने के लिए दोनों के बीच की प्रवणता और उसका जो दाब है वो महत्वपूर्ण है। सामूहिक प्रवाह की यह विशेषता है कि पदार्थ चाहे घोल हो या निलंबन हो, वो नदी के प्रवाह की तरह ही बहता है। यानी कि जहाँ पर ग्रेडियंट होगा मॉलिक्यूल वहीं पर ही चलेगा। यह विसरण से भिन्न होता है। विसरण में क्या होगा, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की तरफ जाएगा, है ना। जहाँ पर विभिन्न पदार्थ अपनी सांद्रता प्रवणता के अनुसार स्वतंत्र रूप से ही परिवहनित किए जाते हैं, ये बात हमने देख ली। थोक प्रवाह को धनात्मक जलीय दाब, आपको पता है वाटर पोटेंशियल जो होता है, प्योर वाटर जो वाटर पोटेंशियल है वो यदि हम बात कर चुके हैं थर्ड वाले पार्ट में, लेकिन फिर भी बता रही हूँ, यदि हम शुद्ध जल की बात करें तो वो हमेशा जीरो होता है, और यदि हम इस पानी में कुछ घोल दें तो वो नेगेटिव जाता है, वो नेगेटिव जाता है। तो थोक प्रवाह को तो धनात्मक जलीय दाब, जो प्रेशर है, अब प्रेशर की बात हो रही है, वाटर पोटेंशियल की बात नहीं हो रही है, यानी कि यहाँ हो रही है पोटेंशियल की बात। किसकी बात हो रही है? पोटेंशियल की बात हो रही है, के द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। मतलब ये नेगेटिव पॉजिटिव जो हम थर्ड पार्ट में पढ़ चुके हैं अच्छे से, आपको ये चीज बिल्कुल भी यहाँ पर अभी देखो प्रवणता, प्रेशर, इस पे क्वेश्चन आता ही है, न्यूमेरिकल आते ही है नीट में। सो प्लीज़ प्लीज़ यदि आपको अभी भी नई चीज़ें समझ में आ रही है थर्ड पार्ट पे जरूर जाएं और उसको देखें अच्छे से और सुने और समझें। पदार्थों के पादपों के संवहनी ऊतकों के द्वारा थोक या सामूहिक गति का स्थानांतरण कहते हैं। यानी कि जब लंबी दूरी पर बहुत सारे पोषक तत्वों को या पानी को हमें प्रवाहित कराना है, भेजना है, परिवहित कराना है, तो हमने क्या करना है, हमने स्थानांतरण कैसे करवाना है, संवहनी तंत्र के द्वारा कराना है। उच्च पादपों में बहुत ही उच्च विशेषीकृत संवहनी ऊतक होते हैं जिनको हम जाइलम फ्लोएम कहते हैं। जाइलम मुख्य रूप से जल, खनिज लवणों और कुछ कार्बनिक नाइट्रोजन और हार्मोन को जड़ से वायवीय भाग तक स्थानांतरित करता है। इंपॉर्टेंट है। जाइलम क्या करता है, जल, खनिज लवणों और कुछ नाइट्रोजनी और हार्मोन को जड़ से वायवीय स्थानांतरण करवाता है। फ्लोएम मुख्य रूप से विभिन्न प्रकार के कार्बनिक कार्बनिक और अकार्बनिक विलयनों का पत्तियों से पादपों के विभिन्न भागों तक स्थानांतरित करता है। तो इस तरीके से आज आपका ग्यारहवीं कक्षा का ग्यारहवें अध्याय का भाग छः भी कंप्लीट हो गया है। आशा करती हूँ कि आपको ये पार्ट भी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। फिर मिलेंगे जल्द ही नए पार्ट के साथ। जब तक धन्यवाद।